मैं डॉक्टर प्रदीप आचार्य, आप सबने दूरदर्शन पर देखा होगा, बहुत सारे लोगों का कहना था कि प्रीबोर्ड का संस्कृत का सॉल्यूशन डाल दीजिए। मेरे एक मित्र ने इसे सॉल्व किया है, मैंने उसे देखा हुआ है और बिल्कुल बहुत अच्छा उन्होंने सॉल्व किया है। तो आइए एक एक प्रश्न को समझते हुए करते हैं और जल्दी से जल्दी आठ दस मिनट के अंदर ही पूरा पेपर हम सॉल्व कर लेंगे। पठित्वा सब जानते हैं कि पठित्वा में स्पष्ट कृत्वा प्रत्यय दिख रहा है, हता में किताब प्रत्यय स्पष्ट दिख ही रहा है, आदाय में आंग उपसर्ग पूर्वक ल्यप प्रत्यय दिख ही रहा है, हसन में सत्री प्रत्यय करते हुए अर्थ निकलता है, बहता हुआ। विचित्र साक्षी अनियो विशेषणम, विशेषण स्पष्ट है साक्षी की विशेष है और इसका विशेषण विचित्र है। इसके बाद क्रुद्धा कृषि बला में क्रुद्धा इसका विशेषण है। इसके बाद खाली स्थान पूर्ति करना है यदि तो बलिवर्धा पर्याय पदम, तो गौ अलग है, बलिवर्धा बैल आया था, वृषा आया था। चक्षुष नेत्रम स्पष्ट है, मुख का आननम वदना है। पक्वः पर पदस्य विलोम पदम, अब अगर पर्याय पद पूछा है तो कोमल इसका पर्याय पद नहीं है, ठीक है ना, परंतु अगर विलोम पद पूछा है तो अपक्वा है। अब इसमें आपको बोनस नंबर देना है, अगर अपक्वा लिख नहीं सकते हैं और कोमला इसका पर्याय है नहीं, खैर ठीक है, कोमला भी लिखा है क्योंकि अपक्वा बच्चे समझ गए तो जैसा भी है आप बोनस कर लीजिए। संपन्न पदस्य विलोम पदम विपन्न, ठीक है। पिता पुत्राय बाल्ये विद्याधनम, ये अच्छा ये पाठ का प्रश्न है तो धर्मधनम ना आके विद्याधनम आएगा। बुद्धिमती गहन कानने कुंडल प्रोग्राम में बुद्धिमती पहले ही दूसरे पाठ का प्रश्न गहन कानने आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तीन जो है उसमें छह क्वेश्चन है। मम, ये अहम के रूप है, अस्मत् के रूप है, अहम से चलता है और षष्ठी एक वचन है अस्मत् के रूप। रामेण में तृतीया, रामा रामो रामेण से तृतीया आएगी। फिर लता, लता की जोड़ी बनेगी, प्रथमा ही है, लता लताऊ नहीं, लता लते लता स्त्रीलिंग में है, परंतु यहाँ पर लता में विसर्ग रखा हुआ है, इसका मतलब इसकी जोड़ी बनेगी प्रथमा विभक्ति कहाँ पर है, प्रथमा विभक्ति एक ये है और द्वितीया बहुवचन, प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति दोनों में ही यही बनता है। लता लते लता लता लते लता, रमा के जैसे इसके रूप चलते हैं, इसकी जोड़ी इससे बनेगी, प्रथमा द्वितीय समान होती है। कस्मात में क्या विभक्ति बनेगी, तो कस्मात में पंचमी स्पष्ट है, कोई ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है। प्राधन आचार्य प्राचार्य होता है, प्रगतः आचार्य प्राचार्य, यहाँ पर आ, समास भी है। अनु और प्रत्यय बाईस उपसर्गों में से दो उपसर्ग हैं, ठीक है। कुगति प्राध्याय एक सूत्र लगता है उससे ये होता है। अगला देखते हैं, एक वाक्य उत्तरम लिखत, एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना। गम धातु लिरिट लकार यानी भविष्य काल में प्रथम पुरुष द्विवचन, तो गमिष्यति गमिष्यता बनेगा। हस धातु लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन, लट लकार अर्थात वर्तमान काल प्रथम पुरुष बहुवचन में हसंती बनेगा। पट धातु लोट लकार मतलब आज्ञा के अर्थ में मध्यम पुरुष एक वचन, इसका बहुत प्रयोग होता है, बिल्कुल पट, कोई हलंत नहीं, सही लिखा है। पा धातु लंग लकार उत्तम पुरुष बहुवचन से एक वचन रूपे रूपम किम भवति, आपिबम, बिल्कुल सही है, आपिबम।
अब यहाँ मुझे देखना होगा बा वा रहता है या बा रहता है। सर ने लिखा है, देख सकते हैं। तत्र नाम राजपुत्रः वसति स्म अस्मिन् पदे अव्ययः। तत्र बिल्कुल सही है। पच धातु लट लकार, लट लकार वर्तमान काल यानी मध्यम पुरुष एक वचन पचसी, बिल्कुल सही लिखा है। आम और नाम उत्तर देना तो आम ना ही लिखें, सही गलत ना लिखें, आम ना ही लिखें। तो पहला हिमधनालय दीर्घ संधि बिल्कुल आम सही है, बहुत पढ़ा है मैंने ऐसे। हिम के अंत में आलय के प्रारंभ में। एक ही कहा इत्यत्र गुण संधि नहीं, एक ही कहा में वृद्धि संधि होगी, क्योंकि एक ही कहा एक धन एक कहा ऐसा बनता है। दूसरी तरफ ए डी का आ गया तो वृद्धि संधि बनेगी, अगर ई होता तो नहीं बनती। तत्धन लीना व्यंजन संधि है और यहाँ पर तल्लीना होगा, आम बिल्कुल सही है। प्रतिदिनम द्वंद्व समास नहीं, यहाँ पर अव्ययी भाव समास, इसलिए गलत हो गया। विद्यालय इत्यत्र तत्पुरुष समास अस्ति, आम बिल्कुल, विद्यालय आलय समास है, सही है। और माता पितरौ इत्यत्र द्वंद्व समास अस्ति, आम। ये एक्चुअली शब्द माता पितरौ बना दिया है, एक पितरौ शब्द बनता है। द्वंद्व समास के जो इतरेतर द्वंद्व, समाहार द्वंद्व जो भेद हैं उनमें केवल पितरौ शब्द बनता है, अब बना दिया है, ठीक है, चूंकि द्वंद्व समास तो है ही इसलिए सही है। अगला प्रश्न, केन समबंधु नास्ति, इसमें नॉर्मली बड़ा प्रसिद्ध प्रश्न, इसको याद भी करना पड़ेगा। तो उद्यमेन समः बंधु नास्ति, नराणाम प्रथमा शत्रु कहा। तो कुछ लोग लिखेंगे नरा आलस्यम, परंतु आलस्यम नहीं लिखना है क्योंकि एक और सूत्र श्लोक है, क्रोधो ही शत्रु प्रथमो नराणाम, उस सूत्र के हिसाब से शत्रु शब्द आया है, इसलिए यहाँ पर क्रोध आएगा, नहीं तो आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महारिपु, आलस्य भी महान रिपु कहा है, पर वो रिपु और महान कहा है, यहाँ पर प्रथम प्रथमा शत्रु पूछा, इसलिए यहाँ पर क्रोध ही आएगा। कृषका किम करोति, इसमें कृषका क्षेत्र कर्षणम करोति, इसमें दो नंबर का प्रश्न है, आप इसको बड़ा भी लिख सकते हैं। कृषकः वलिवरदाभ्याम क्षेत्रकर्षणं करोति स्म, कभी कुत्र संचरणं कर्तुम् इच्छति, कभी ग्रामान्ते एकान्ते कान्तारे संचरणं कर्तुम् इच्छति। बुद्धिमती केन उपेता पितुर्गृहं प्रति चलिता, तो बुद्धिमती पुत्रद्वयो पुत्रद्वयेन उपेता, या फिर गुण संधि कर दीजिए इन दोनों, पुत्रद्वयेन उपेता या पुत्रद्वयोपेता, ऐसा कर दीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा। सर ने बिल्कुल स्पष्ट कहा पुत्रद्वयोपेता। अर्धबलस्य लक्षणम किम, अर्धबलस्य लक्षणम, अर्धबलस्य लक्षणम ये पाठ है व्यायाम सर्वदा पथ्या, उस पाठ का ये प्रश्न है। और उसमें बताते हैं कि अर्धबल का मतलब सांस हमने ली और वो हृदय गई, ठीक है, जो हम व्यायाम करते हैं और जब वो हृदय की सांस हृदय मुंह तक ना आ जाए तब तक अर्धबलम। तो हृदय स्थितो वायु, हृदय स्थान स्थितो वायु, हृदय में स्थित वायु यदा वक्त्रम थे मुंह तक आने लगे, इतनी थकान हो जाए तो वो आधे बल तक का व्यायाम हो जाता है। भूकंपस्य केंद्र बिंदु कः आस जनपद आसीत्, ये पाठ का प्रश्न है। तो कच्छ जनपदा। निर्धना जना कथम वित्तम उपार्जितवान, वही विचित्र साक्षी तो भूमि परिश्रम, भूरि ही परिश्रम है, ठीक है, बहुत परिश्रम करके। मयूरः कथम प्रकृति सौहार्दः, सौहार्दम ऐसा कुछ था पाठ का नाम। मयूरा कथम नृत्य मुद्रायां स्थिता भवति, पिच्छान उद्घाट्य या फिर पृच्छान विकीर्य नृत्य मुद्रायां स्थिता भवति। फुल स्टॉप। ये प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पूर्ण विराम का चिन्ह आएगा। वसंतस्य गुणम कहा जानाति, कहा जानाति, बिल्कुल सही है। जननी कीदृशी भवति, ये पाठ पाँच का उत्तर है, प्रश्न है। जननी तुल्य वत्सला, ऐसे ही लिखनी है आपको, जननी जन, जननी तुल्य वत्सला भवति। अगला प्रश्न है कीदृशम कर्म व्यायाम संगीतम कथ्यते, तो शरीरायास जननम, शरीरा, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हुआ, शरीरायास जननम कर्म व्यायाम संगीतम। अगला प्रश्न देखते हैं, वाच्य परिवर्तन करना। यहाँ थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो सकते हैं, बिल्कुल कंफ्यूज होने जैसी बात नहीं है, थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक हो गया है। यहाँ पर क्रुद्ध जो है वो विशेषण है सिंह का, और जो विशेष में विभक्ति होती है वही विशेषण में भी होती है। अतः यहाँ पर जो कर्मवाच्य बनेगा, यहाँ चूंकि कर्म है ही नहीं इस वाक्य में, तो इसे भाववाच्य कहना चाहिए, पर फिर भी इसका जो कर्मवाच्य बनेगा वो होगा क्रुद्धा सिंहा धावती, तो कर्तृवाच्य हो गया। तो क्रुद्धेन सिंहेन धाव्यते, धावती की जगह हो जाएगा धाव्यते, क्योंकि इसमें यकार अंत में आ जाता है, आत्मनेपद के जैसे इसके रूप चलते हैं जब हम कर्मवाच्य बनाते हैं, तो धावते की जगह हो जाएगा धाव्यते, क्रुद्धेन सिंहेन धाव्यते। द्वितीय, त्वया सत्यम कथितम, यहाँ त्वम युष्मत के रूप हैं, ये युष्मत की तृतीय विभक्ति बनती है त्वया। अब जब कर्म वाच्य है और इसे कर्तृवाच्य बनाना है तो इसमें प्रथमा में लाना पड़ेगा, तो त्वया की जगह हो जाएगा त्वम, तो त्वम सत्यम कथितम। अब यहाँ पर कथितम में कितना प्रत्यय है, भूतकाल के अर्थ में है, काल नहीं बदलना चाहिए, तो यहाँ पर कथितम भूतकाल है, यहाँ पर हो जाएगा त्वम सत्यम कथितवान। हाँ, कथयति नहीं होगा क्योंकि ये लकार ही बदल गया है, कथितम की जगह हमारे लिए कथितवान करना होगा, त्वम सत्यम कथितवान। इसका वास्तविक मीनिंग नहीं बदलना चाहिए, तब करेंगे। लतया गीतम गायते गीयते, ये ये कर्तृवाच्य है, इसे हम कर्मवाच्य बनाएंगे तो लता का हो जाएगा, लतया का हो जाएगा लता, बिल्कुल ये सही बना हुआ है, लता गीतम गायति। अगला प्रश्न देखिए, रामः पुस्तकम पठति, तो रामेण पुस्तकम पठ्यते, बिल्कुल सही है, रामेण पुस्तकम पठ्यते। अब देख सकते हैं जैसा भी वो पठ्यते में ठा हलंत रहेगा बिल्कुल। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह, अधोलिखितानि वाक्यानि कः कम प्रति कथित कथ्यति। तो ये दो करने हैं, कोई दो नंबर ही देना है, चार में से कोई दो करने हैं। कई बच्चे चार कर देते हैं, हम चार देते हैं जल्दी जल्दी में, ध्यान रखना। वस्तुतः वनराजम भवतुम अहम एव योग्यः, ये प्रकृति सौहार्दम पाठ से काकः वन वानरम प्रति कथयति कथयति अहम विशालकायः बलशाली पराक्रमी च। कः कम प्रति, तो गज हाथी ने कहा था वानरम प्रति, I think सिंहम प्रति कथितवान, वानर भी वहाँ थे। ठीक है, अगला, मम सत्यप्रियता तो जनानाम कृते उदाहरण स्वरूपा, कह कम प्रति, काकः पिकः प्रति, पिकम। अब मम सत्यप्रियता तो जना जनानाम कृते उदाहरण स्वरूपा, कह कम प्रति, तो यहाँ काका लिखिए और यहाँ पिकः प्रति, प्रति शब्द भी हर जगह लिखते जाइए। यहाँ पर माँ की जगह जो मकार बना है यहाँ पर, बाद में आप प्रति लिखिए और रा के ऊपर बिंदी रख दीजिए, अनुस्वार बना दीजिए, क्योंकि अगर आगे व्यंजन आ जाए तो जो मकार है वो किस में बदल जाता है, अनुस्वार में बदल जाता है। पिकाह की द्वितीय विभक्ति आएगी, मुझे देखना होगा कि पिका की द्वितीय क्या बनती है, पिकाह ही बनती है, पिकम बनती है, तो पिकाह लिख दीजिए। अरे अहिभुक नृत्यातिरिक्तम का तव विशेषता, कह मयूरः एवं काकः द्वयोः मध्ये वार्ता भवति, तो काकः कथयति कि तुम्हें नाचने के अलावा और आता क्या है, तो ये काकः मयूरम प्रति कथयति। अगला देखते हैं प्रश्न, पुत्रम दृष्ट्वं सा प्रस्थितः, पुत्रम दृष्टुम सा प्रस्थितः। यहाँ पर कोई दो प्रश्न करने हैं और प्रश्न निर्माण करना है, दो चार दिए होंगे, जैसे यहाँ पर चार दिए, यहाँ भी चार दिए, तो कोई दो करना है। पुत्रम दृष्टुम सा प्रस्थितः, तो अंडरलाइन इन्होंने किसी को नहीं किया है। अगर आप पुत्रम को कर दें तो पुत्रम में द्वितीया है तो कम बनेगा, कम दृष्टुम सा प्रस्थिता, और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाएगा, ये हट जाएगा, ठीक है। और यदि आप सा अंडरलाइन है तो फिर पुत्रम दृष्टुम कहा प्रस्थितः ऐसा आ जाएगा। तो चूंकि इन्होंने रेखांकित नहीं किया इसलिए तनाव रहेगा कि क्या प्रश्न बनाएं, अस्पष्टता है। फिर भी न्यायाधीशः बंकिम चंद्रः आसीत्, तो अगर बंकिम चंद्र अंडरलाइन है तो न्यायाधीशः कहा आसीत्, या फिर बंकिम चंद्र क्या थे तो बंकिम चंद्र किम आसीत, ऐसा भी बना सकते हैं। तदा तद इदानीं भूकंप कारणम विची विचारणीयम तिष्ठति, तो भूकंप कारणम, कारणम नपुंसकलिंग के अर्थ में आएगा तो किम, सही है। यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह लगाइए, इसकी जगह किम लिखिए, ऐसा कर दीजिए। तत्वार्थस्य निर्णयः विवेकेन कर्तुं शक्यः, तत्वार्थस्य यानी कस्य निर्णयः विवेकेन कर्तुं शक्यः, तो कस्य आ जाएगा षष्ठी, यहाँ पर षष्ठी, दो करने हैं कोई दो नंबर ही मिलने हैं। शुद्ध निम अधोलिखितेषु अशुद्ध कारक वाक्यानां शुद्ध करोत, शुद्ध करना है अशुद्ध का। सीताफलम खाद खादसी, तो खादसी की जगह हो जाएगा यहाँ पर खादति, क्योंकि सीता प्रथम पुरुष की है। परंतु इसमें भी दो नंबर है, कोई दो वाक्य करने हैं, चार दिए चारों देख लें। त्वम मानुषात बिभेति, तो त्वम यहाँ पर मध्यम पुरुष का आ, करता है, इसलिए क्रिया भी मध्यम पुरुष की आएगी, तो बिभेति की जगह बिभेसी। वृक्षेण पत्रम पतति, तो यहाँ पर ये वृक्ष में अपादान संज्ञा, इसलिए वृक्ष में अपादान की पंचमी होगी वृक्षात। शिवम नमः, शिवाय नमः, नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, अधोलिखितेषु गद्यांशेषु गद्यांश मेकस्य प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषायां। ये बिल्कुल सरल है। कदा, कदा मतलब कब, कश्मीर प्रांत पाकिस्तान देश धरायाम महाकंपनम जातम, तो कब हुआ था? तो भैरव विभीषिका कच्छ भूकंपस्य पं दो हजार अपि पंचशंक द्विसहस्र ईष्टावदे 2005 ईस्वी वर्षे अपि कश्मीर प्रांते पाकिस्तान देशे च धराया महाकंपनम जातम, अर्थात भूकंप हुआ था। तो आप 2005 ईस्वी लिख दीजिए या फिर ये पंचो पंचोत्तर द्विसहस्र ख्रीष्टाब्दे ये लिख दीजिए। ये बिल्कुल उन्होंने सही लिखा है, पंचोत्तर यानी पाँच ज़्यादा, द्विसहस्र यानी 2000। तो यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक इन्होंने किया है लिखने में, पंचोत्तर द्विसहस्र ख्रीष्टाब्दे ऐसा लिखना चाहिए। अगला प्रश्न है कति जना, कति जना काल काल कवलिता, तो कति मतलब कितने, तो यहाँ पर इसका उत्तर आया कारण लक्ष्य परिमिता जना अकाल काल कवलिता, ये आएगी पूरी लाइन। अगला प्रश्न भूकंपस्य अस्मिन् पदे विभक्ति का षष्ठी विभक्ति है, एक वचन भी है, क्योंकि इन्होंने विभक्ति पूछी है, वचन भी लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। विचित्र आप कोई दो पद्यांश गद्यांश दिए हैं, कोई एक करना है, हम दोनों का प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। क्या है भाई अगला, बड़ा हो रहा है वीडियो फिर भी चलो। विचित्रा दैवगति, विचित्रा का दैवगति रात्रौ तस्मिन् ग्रहे कः ग्रभ्यांतरं प्रविष्टः चौरः, तृतीया एक वचन सो चौरस संख्या में तृतीया एक वचन है, बिल्कुल स्पष्ट है। अवक्रता यथा चित्ते तथा वाची भवेद यदि तदेवाहो महात्माना सत्वमिति तत्वतः, तो वाची का भवेत अवक्रता भवेत, चिंते चित्ते का भवेत अवक्रता भवेत, भवेत में विधिलिंग लकार है, ठीक है। आगे सेवितव्य महावृक्ष फल भया समन्विता, ये भी बड़ा सरल है। का सेवितव्य महावृक्षा सेवितव्य, फलच्छाया समन्विता कहाँ महावृक्षा सेवितव्य में तव्य है। अठारहवें प्रश्न देख लेते हैं क्या है भाई, तो ये भी है निद्रायमाणः कः कथमस्मान् रक्षति उलूकः सर्वथा अयुक्तम एतत् कः कथयति का कः कः धातु अस्ति, कः धातु अस्ति। यहाँ पर प्रश्न ही उन्होंने पूरा नहीं किया है, कः धातु अस्ति, धातु क्या है नहीं स्पष्ट किया है। इस प्रकार से ये प्रश्न भी आप देख लीजिए। खालिस्तान भी आप, पहला खालिस्तान ये है, अस्ति देव लाखों ग्राम ग्राम का नाम है देवला क्यों का कहा मध्यामेध्य वक्ष कहा मेध्या मेध्य वक्ष कहा पुत्र मतलब आ, कुछ भी खाता है। पुत्र दैन्यम दृष्ट्वा हम रोदिमी ये पाठ पाँच का खाली स्थान है। सर्वदा व्यायाम कर्तव्य चार का है ये उसका व्यायाम सर्वदा पत्य। फल फालद्वये विभक्ति विभक्ता भूमि। इसके बाद इदानीम वायुमंडलम भृशम ये भूमि खाली स्थान आप अंदाज लगा के भरिएगा अगर याद नहीं रहता तो। अब दो श्लोक लिखने हैं जो पेपर में आए हैं वो छोड़ करके पुस्तक के सुभाषित के लिखने हैं। अवकाश लिखना है दो दिन का, इसको पढ़ करके आंसर देना है, ये बिल्कुल अधिकतर आ ही जाता है, वार्षिक में भी आ सकता है और इनमें निबंध लिखना। आशा है आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।